नमस्कार चुसारणी, आज मैं आपको कश्मीरी तरीके से मश्रूम की रेसिबी बनाना बताऊंगी, जो बहुत ही इजी है और बहुत ही टेस्टी बनती है और ये शादी, घर या किसी भी ओकेशन पे बहुत ही बनाई जाती है और ये मैं कश्मीरी तरीके से आपको बनाना ब हमने इसे अच्छे से वाश कर दिया है, ये देखिए, अब मैं कढ़ाई लूँगी जिसमें मैं इसको फ्राई करूँगी, कढ़ाई ले ली है, अब मैं इसमें तेल डाल देती है, और तेल को मैं गरम होने के लिए रख देती हूँ, मैंने सर्सो का तेल लिया है, सर्सो के तेल को थोड़ा सा गरम करना होता है, जब तक तेल गरम हो रहा है, हम इसे कट कर लेते हैं, हमने इसके पीसिस कर लिये हैं, यह देखिए, अब हम इसे फ्राई करेंगे, तेल गरम हो गया है, मैं गैस का नौब बंद कर देती हूँ, तेल में अब थोड़ा सा में सिर, मतलब जीरा डाल देखी है, और हम मश्रूम को डाल देखें, हम इसमें थोड़ा नमक डाल देते हैं, इसी मश्रूम अभी पानी चोड़ेगा, जब तक यह पानी एब्दॉप नहीं कर लेगा, तब तक हम इसे तलने के लिए रखेंगे, फ्लेम हम फुरी खीने कर देखें, यह देखिए, मश्रूम ने पानी चोड़े है, यह देखिए हमारे मश्रूम भी हलके से, अब मैं इसमें, दो लॉम, डाल चीनी, छोटी इलाईची आप डालना चाहें, तो डाले, अधर्वाइच पिस्केट कर सकते हैं, छोटी इलाईची, बड़ी इलाईची, और लाल मिल्च पॉटल, एक छोटा चमच, यह देखिए, मैंने कौन सा चमच यूज किया, यह चोटा चमच, और इसे मैं मिक्स कर लेती हूं, है ना बहुत ही एजी रेसिपी, ना किसी भी प्यास, टमाटर, अध्रक, लैसुन का ज़ंच, और हमारी पटापड बनने वाली रेसिपी, इसमें थोड़ा समय पानी मिला लेती हूं, और इसे मैं थोड़ी देर पकने के लिए रखते हूं, अध्रक देते हैं, थोड़ी देर पकने के लिए, फ्रेम थोड़ी धीमे कर देते हैं, अब हम इसे चेक कर लेते हैं इसे ये देखिए, कश्मीरी तरीके से मश्रूम की रेसिपी रेड़ी है, ये देखिए, है ना बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल रेसिपी, ना प्यास टमाटर का जंजट, ना अध्रक लैसुन का, और मिंटों में बनने वाली मश्रूम की रेसिपी, तो एक बार इस तरीके से आप ये रेसिपी बना कर जरूर देखें, और अपने कमेंट्स मुझसे जरूर शेयर करें, और कोई भी रेसिपी के बारे में पूछना हो, तो आप कमेंट्स करके जरूर पूछ सकते हैं, तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगे, कमेंट्स करके कश्रूम की रेसिपी कश्मीरी तरीके से